अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं कि आ, हमारी एसएसटी में एक लेसन आती है जिसका नाम है अवर फेस्टिवल्स, हमारे त्यौहार। उसमें आ, हमने पढ़ाया था आपको दो तरह के फेस्टिवल्स हम सेलिब्रेट करते हैं, हम दो तरह के त्यौहार मनाते हैं। एक हो गया एक हो गया हमारा रिलीजियस फेस्टिवल, मतलब वो फेस्टिवल्स जो हम रिलीजियस के अकॉर्डिंगली सेलिब्रेट करते हैं, जो मतलब जिस मज़हब के लोग उस रिलीजन को फॉलो करते हैं। लाइक अगर हम मुसलमान हैं तो हम ईद मनाते हैं। ईद एक हमारा फेस्टिवल होता है, त्यौहार होता है, उसी को हम जोशो खरोश से मनाते हैं। या दिवाली जो है हिंदुओं का एक फेस्टिवल होता है, या गुरु पूरब जो है वो सिख सिखिज़्म का एक फेस्टिवल होता है, या क्रिसमस जो है वो आ, मतलब क्रिश्चियंस का एक फेस्टिवल होता है। दूसरा हमने आपको पढ़ाया था नेशनल फेस्टिवल्स, मतलब कौमी त्यौहार। कौमी त्यौहार में हमने आपको पढ़ाया था मतलब रिपब्लिक डे, जिस दिन आईन हिंद बनाया गया था ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ़ जनवरी। तो जैसा कि आप जानते हैं today is fourteenth of August और कल फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त है। तो फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त क्या होता है, इस दिन क्या हुआ था, क्यों हम फिफ्टींथ अगस्त को मतलब काफ़ी ज़्यादा सेलिब्रेट करते हैं, ये हमने सोचा हम आपके आपको आज इस लेक्चर में हम आपको मतलब इलाबरेट करके इसको बताएँगे। तो आप ध्यान से इस लेक्चर को आ, मतलब सुनिएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी कंट्री का नाम है इंडिया। हम जिस कंट्री में रहते हैं, हम जिस मुल्क में रहते हैं, उसका नाम है हिंदुस्तान, उसका नाम है इंडिया। इंडिया हमारी कंट्री का नाम है। तो आज़ादी से पहले हम ब्रिटिशर्स के अंडर काम कर रहे थे। हम पे ब्रिटिशर्स मतलब वही लोग हमारे ऊपर रूल कर रहे थे। लाइक वो हम पे मतलब फेयर रूल नहीं कर रहे थे। लाइक वो हम हमें मतलब वो हमें आसानी से जीने नहीं देते थे। लाइक अगर हमें कोई काम करना होता था या कोई किसी जगह पे कुछ करना होता था, किसी जगह पे कुछ जाना होता था, तो हम ये अपनी मर्ज़ी से नहीं कर पाते थे। कब? ये उस टाइम की बात है जब इंडिया पे ब्रिटिशर्स का कंट्रोल था। ये 1947 से पहले की बात है।
काफ़ी ज़्यादा ब्रिटिशर्स ने इंडिया पे जुल्म मतलब वो जुल्म कर रहे थे इंडिया पे काफ़ी ज़्यादा। लेकिन फिर जब इंडियंस ने आ, मतलब उनका रूल मानने से उनके ऑर्डर्स मानने से टोटली बाइकआउट किया उनकी हर एक बात मानने से इनकार किया उनके ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ बुलंद की तो ब्रिटिशर्स ने भी सोचा कि नहीं हमें अब इंडिया को आज़ाद करना चाहिए। तो बात यहाँ तक पहुँच गई कि फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त 1947 में ब्रिटिशर्स ने इंडिया को आज़ादी दी। लाइक ब्रिटिशर्स ने अपना रूल जो है इंडिया पे अपना रूल करना छोड़ दिया। तो from 1947 till to this year आज 2021 है। आज 2021 चल रहा है ना तो 1947 से लेकर आज तक हर साल जब फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त आता है ना, पंद्रह अगस्त जिसको हम बोलते हैं, ये दिन हम काफ़ी ज़्यादा जोशो खरोश से मनाते हैं। हर एक इंडियन इसको काफ़ी ज़्यादा जश्न से सेलिब्रेट करते हैं। हर एक के हाथ में झंडा होता है, इंडिया का फ्लैग होता है। क्यों? क्योंकि फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त को हमें ब्रिटिशर्स से आज़ादी हासिल हुई थी तो हम आज तक इस आज़ादी को सेलिब्रेट करते हैं, इस आज़ादी को हम काफ़ी ज़्यादा जोश व खरोश से मनाते हैं ना तो ये फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त जो है, ये एक नेशनल फेस्टिवल है, ये एक कौमी त्यौहार है जो हर एक इंडिया के हर एक कोने में मनाया जाता है। इंडिया का हर एक मेंबर इसको मनाता है। ये किसी ख़ास मतलब रिलीजन के रिलेटेड जो लोग होते हैं वो इसको नहीं मनाते हैं या ये सिर्फ़ हिंदू लोग नहीं मनाते हैं या इंडिया में क्रिश्चियंस भी आते हैं तो ये सिर्फ़ क्रिश्चियन लोग नहीं मनाते हैं। ये इंडिया का हर एक मेंबर मनाता है, चाहे वो सिख हो, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो या हिंदू हो या जैन हो या बुद्ध हो, गोया हर एक इंडिया का हर एक member fifteenth of August as a national festival मनाता है। India became free from the British rule after a long time. तो इंडिया जो है इसको आज़ादी अंग्रेज़ों से इसको आज़ादी काफ़ी मतलब टाइम के बाद मिली। Freedom is very important for every person. आज़ादी हर एक इंसान के लिए ज़रूरी होती है।
Like we must respect the freedom of every person and country. हमें हर एक इंसान की आज़ादी को या हर एक मुल्क की आज़ादी को हमें मतलब रिस्पेक्ट करनी चाहिए। अगर इंसान को किसी चीज़ से आज़ादी मिलती है तो हमें उस चीज़ की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। या अगर किसी कंट्री को दूसरे ज़ुल्म से आज़ादी हासिल होती है, किसी दूसरे मुल्क से आज़ादी हासिल होती है तो हमें उस चीज़ को भी काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट देनी चाहिए। तो फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त हम क्यों इस दिन हम क्यों सेलिब्रेशंस मनाते हैं, क्यों हम इस दिन को सेलिब्रेट करते हैं? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने ये समझा होगा। मैं फिर से रिपीट करती हूँ, फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त हम as an Independence Day celebrate करते हैं। हम आज़ादी का दिन, आज़ादी के दिन के तौर पे हम फिफ्टींथ अगस्त को काफ़ी ज़्यादा सेलिब्रेशन मनाते हैं। क्यों? क्योंकि 1947 में हमें फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त को ही अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल हुई थी। तब से लेकर आज तक हम हर साल फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त को अपनी आज़ादी जोश जोश खरोश से मनाते हैं। तो इस दिन क्या होता है, हर एक स्कूल में आ, मतलब हर एक जगह पे इंडिया का झंडा, इंडिया का तिरंगा लहराया जाता है। हर एक इंडिया का मतलब जो हमारा कौमी तराना है जना गना मना, इसको मतलब हर एक दोहराता है। इस ये फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त को हर एक इंडियन के ज़ुबान पे होता है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने ये जो हमने आपको फिफ्टींथ ऑफ़ अगस्त के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी, आपने इस अच्छे से समझा होगा। तो आज के लेक्चर में इतना ही। अल्लाह हाफिज़।